पिछले एपिसोड में डोंगफेंग ने सिंगयुन से कहा था कि हम फिर से बहुत ही जल्द मिलेंगे, जिस पर सिंगयुन ने भी उससे कहा था कि मैं इसके लिए हमेशा ही रेडी हूँ। इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि सभी लोग यहाँ से जाने लगे थे, इसीलिए सिंगयुन भी लियूसियान और गुमैन से कहता है कि अब तुम यहाँ से चले जाओ, क्योंकि मेरे पास में भी कुछ जरूरी काम पूरे करने बाकी हैं और अब मैं कंपटीशन की पूरी जिम्मेदारी तुम दोनों के ऊपर छोड़ता हूँ। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में सुनकर गुमैन भी इसके लिए पूरी तरह से रेडी हो गया था और फिर उससे कहता है कि बॉस आप इसके बारे में बिल्कुल भी चिंता ना करो, क्योंकि मैं अपने लियू यून टीम को चैंपियनशिप जिताने के लिए अपनी पूरी कोशिश करूंगा। तभी लियू सियान भी उससे कहने लगती है कि हम फिर से कब मिलेंगे, क्योंकि मैं तो तुम्हें बहुत ज्यादा मिस करूंगी। तब इसकी ऐसी बात सुनते ही सिंगयुन उससे कहता है कि तुम इसके बारे में इतना परेशान क्यों होने लगी, क्योंकि जैसे ही तुम केवल एक आवाज लगाओगी मैं तुमसे मिलने के लिए वहाँ पर आ जाऊंगा। तब इसकी ऐसी बात सुनते ही लियू सियान भी उससे काफी खुश हो जाती है और फिर वो तुरंत उसे अपने गले से लगा लेती है। जिसके बाद सिंगयुन उससे कहता है कि मैंने वुल्फ शूटिंग आर्मी और मिलिट्री एकेडमी की पूरी जिम्मेदारी तुम्हें दे दिया, इसीलिए मुझे ऐसा लगता है कि अब से यह चीज तुम्हारे लिए थोड़ी सी मुश्किल होगी। तब इस पर लियू सियान उससे कहती है कि तुम जो भी चीज दोगे मैं उसे प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ भी कर दूंगी और इसीलिए वो चीज मुझसे कोई भी नहीं ले सकता। यह सुनकर सिंगयुन भी उससे कहता है कि मुझे तुम्हारे ऊपर पूरा यकीन है, लेकिन इसके बाद हम देखते हैं कि वो यहाँ से चला जाता है, इसीलिए लियू सियान भी गुमैन के साथ में वहाँ से वापस आ जाती है। फिर वो गुमैन से कहती है कि मैं अब कुछ समय के लिए खुद को आइसोलेट करने वाली हूँ, इसीलिए मैं चाहती हूँ कि तुम इतने समय तक ट्रेनिंग को अच्छे से हैंडल कर लेना। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में सुनकर गुमैन भी इसके लिए पूरी तरह से रेडी हो गया होता है और फिर वो लियू सियान से कहता है कि कैप्टन आपको इसके बारे में चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि इस चैंपियनशिप को जीतने के लिए हम अपने तरफ से बेस्ट देंगे। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसकी बात सुनकर लियू सियान यहाँ से जाने लगती है, लेकिन इसी के साथ वो उसे कहती है कि मैं यह सब केवल कंपटीशन को जीतने के लिए नहीं कर रही हूँ, बल्कि यह चीज तो असल में सिंगयुन की मदद करने के लिए है, क्योंकि मैं किसी भी कीमत पर उसे हारते हुए नहीं देखना चाहती। जिसके बाद गुमैन उससे कहता है कि मैं ट्रेनिंग सेशन के लिए बाकी सभी लोगों को यहाँ पर बुला लूंगा। इसके बाद हम देखते हैं कि लियू सियान खुद को आइसोलेट करके प्रैक्टिस करने के लिए रेडी हो गई होती है, जहाँ पर वो कहने लगती है कि जिहान बैटल के बाद से मेरा heartless ice determination level nine में पहुंच गया है। अब इसके वजह से वो समझ जाती है कि अगर उसने कुछ समय के लिए बहुत ही अच्छे से ट्रेनिंग किया तो अब इस तरह से वो इसके फुल लेवल को भी बहुत ही आसानी से अचीव कर सकती है। इसके बाद हम देखते हैं कि लियू सियान इसे यहाँ पर प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर देती है और कहने लगती है कि तीनों सुप्रीम एम्परर और पांचों जीनियस का सामना करने के लिए मुझे किसी भी कीमत पर इसके फुल पावर को अचीव करना ही पड़ेगा, इसीलिए अगर इसके वजह से मैं कोल्ड ब्लड या फिर इमोशनल बीस्ट भी बन गई तब उसके बाद भी मुझे इसके बारे में कोई भी चिंता नहीं है और मैं तो किसी भी तरह से सिंगयुन की मदद करना चाहती हूँ। इसके बाद हम देखते हैं कि इसका आइस ऑरा यहाँ पर चारों तरफ बहुत ही स्पीड के साथ में फैलने लगा था।
वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि गुमैन भी बाकी टीम मेंबर को कंपटीशन के बारे में बता रहा होता है और फिर इनसे कहता है कि अब इसके लिए हमारे पास में बहुत ही कम टाइम है, इसीलिए मैं चाहता हूँ कि तुम भी इसके लिए बहुत ही अच्छे से ट्रेनिंग करना स्टार्ट कर दो, क्योंकि हमें किसी भी कीमत पर बॉस और कैप्टन को निराश नहीं होने देना है। लेकिन तभी इसी वक्त हम देखते हैं कि लियूसियान का आइस और यहाँ पर भी आ जाता है, जिसके वजह से वे सभी काफी परेशान हो गए थे और इनको समझ में नहीं आता कि अचानक से यहाँ पर क्या होने लगा। तब इस पर गुमैन इनसे कहता है कि कैप्टन ने असल में हार्टेस्ट आइस डिटर्मिनेशन को प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दिया है और फिर इन सभी से कहता है कि अब हमें जल्दी से यहाँ से निकलना होगा। लेकिन तभी इसी बीच हम देखते हैं कि गुमैन का पैर इसमें फ्रीज होने लगता है, जिसे देख वो भी कहता है कि यह पावर तो सच में काफी अमेजिंग है और फिर वो तुरंत अपने पावर से इसको डिस्ट्रॉय करते हुए यहाँ से बाहर चला जाता है। इसके बाद हम देखते हैं कि वे सभी वहाँ से भागते हुए बाहर आ गए थे, जहाँ पर यूजे कहने लगता है कि यह पावर तो सच में काफी खतरनाक है, क्योंकि इसके वजह से तो मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरा ब्रेन फ्रीज हो जाएगा। तभी यूजे भी कहने लगता है कि इसकी पावर तो न केवल टेम्परेचर को लो कर देती है, बल्कि इसको देख ऐसा लगता है कि यह तो सोल को भी फ्रीज कर देगा। फिर वो आगे कहता है कि यह पावर तो किसी को भी कमजोर बना सकती है और इसके अलावा मुझे तो लगता है कि ये अपने सामने वाले के विल पावर को भी कम कर देगा। अब इस तरह से हम देखते हैं कि वे सभी लियूसियान के इस पावर की बहुत ज्यादा तारीफ करने लगते हैं और कहने लगते हैं कि कैप्टन का यह पावर तो सच में काफी कमाल का है और इसे देख ऐसा लगता है कि हमारे जीतने का चांस भी ज्यादा बढ़ गया है। तभी इनकी ऐसी बात सुनकर गुमैन इनसे कहता है कि अब हमें जल्दी से यहाँ से ट्रेनिंग के लिए चलना चाहिए, क्योंकि हमें कैप्टन के ऊपर कोई बर्डन नहीं बनना है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि एम्परर हान को भी इन सारी चीजों के बारे में बहुत ही अच्छे से पता था और फिर वो कहने लगती है कि लियूसियान तुम तो फाइनली यहाँ तक भी आ गई, इसीलिए मुझे ऐसा लगता है कि अब सिंगयुन जब तुमसे किसी दिन मिलेगा तब वो तुम्हारे सारे इमोशन को डिसाइड करेगा। लेकिन इसके बाद भी मैं नहीं जानती कि वो तुम्हें प्यार करेगा या नहीं करेगा, क्योंकि वे तीनों सुप्रीम एम्परर भी अपने डिसेंडेंट का तुम्हारे साथ में शादी कराना चाहते हैं और उनके कॉमन इंटरेस्ट के होने की वजह से मैं भी इसके बारे में कुछ नहीं कर सकती। फिर वो आगे कहती है कि लियूसियान तुम तो एक डिसेंडेंट वॉरियर हो, इसीलिए अगर किसी तरह से तुम सुप्रीम एम्परर बन गई तब उसके बाद यह चीज तो सेकेंड एम्परर टियानी के जैसा होगा और फिर उसके बाद तुम सारे बंधनों से आजाद हो जाओगी। इसी के साथ वो कहती है कि अगर तुमने इस पावर को परफेक्शन लेवल तक अचीव कर लिया तब इस तरह से तुम परफेक्शन के हाईएस्ट लेवल को अचीव करने में कामयाब हो जाओगी और फिर उसके बाद से तुम इमोशनल बॉन्ड को कंटिन्यू कर सकती हो। अब इतनी बात कहने के बाद वो कहती है चलो देखते हैं कि क्या सिंगुन उस समय तक तुम्हारा वेट करता है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि लियूसियान अभी भी अपने इस पावर को प्रैक्टिस कर रही होती है, जिसके वजह से उसके आसपास का पूरा जगह बहुत ही खतरनाक तरीके से फ्रीज हो गया था। इसके बाद हम देखते हैं कि वो इसे प्रैक्टिस करने के लिए कटिंग लव का भी यूज करने लगती है, जिसके वजह से अब इस जगह की कंडीशन बहुत ही खतरनाक हो गई होती है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि सिंगुन डिमन स्पिरिट क्लैन के क्वीन से उसके प्रोग्रेस के बारे में पूछ रहा होता है, जिस पर वो क्वीन उससे कहती है कि हमने इसके लिए पूरे दिन रात मेहनत किया और इसीलिए अब हम आपको कुछ दिखाना चाहते हैं। जिसके बाद हम देखते हैं कि सिंगुन उसे कोई स्क्रॉल देता है और फिर उसे कहता है कि तुम खुद ही उसे देख लेना, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि new sharp wind explosion golden arrow को जल्दी से जल्दी डेवलप किया जाए, क्योंकि उसके बाद यह मेंट क्लैन और बग क्लैन के बीच के बैटल को खत्म कर पाएंगे। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में सुनकर वो क्वीन भी इसके लिए रेडी हो गई होती है और फिर वो उससे कहता है कि तुम सुप्रीम एम्परर को इन्फॉर्म करने के लिए किसी को भेज देना, क्योंकि मुझे उसके साथ में यहाँ पर किसी बहुत जरूरी चीज के बारे में बात करनी है और इसीलिए मैं यहाँ पर ही उसका वेट करूंगा। तब इसकी ऐसी बात सुनकर वो क्वीन भी इसके लिए मान जाती है और फिर वो इसके बारे में सुप्रीम एम्परर को बताने के लिए चली जाती है। तभी सिंगयुन याद करने लगता है कि डोंगफेंग ने उसे कहा था हम बहुत ही जल्द मिलेंगे, जिसके बारे में सोचकर वो कहता है कि अब तुम्हें इसके लिए कोई भी चांस नहीं मिल पाएगा। अब इसके कुछ देर के बाद हम देखते हैं कि सुप्रीम एम्परर भी यहाँ पर आ गई थी और फिर वो सिंगयुन से पूछती है कि तुम मुझसे क्या चाहते हो। तब इस पर सिंगयुन उससे पूछता है कि एन क्लैन के साथ में आपकी सिचुएशन कैसी है। तब इस पर सुप्रीम एम्परर उससे कहती है कि अब वहाँ की सिचुएशन धीरे धीरे बहुत ही ज्यादा खराब होने लगी है और इसीलिए हम भी इसके बारे में ज्यादा कुछ नहीं कर पा रहे। यह जानकर सिंगयुन उससे कहता है कि क्या आपने इसे डील करने के लिए कोई प्लान बना लिया है। जिसके बाद सुप्रीम एम्परर उससे कहती है कि मैं अपने आर्मी को और भी ज्यादा बढ़ाना चाहती हूँ और मैं तो सोच रही हूँ कि अपने फोर्स को बढ़ाकर दस मिलियन तक भी कर दूं, लेकिन फिर इसके लिए उसे बैम्बू एरो के बहुत सारे सप्लाई की जरूरत पड़ेगी और अगर इनके पास में फूड की कमी हो गई तो इसके वजह से इनकी परेशानी और ज्यादा बढ़ जाएगी और फिर ऐसा भी हो सकता है कि इसके वजह से पूरा बग क्लैन भी खत्म हो जाए। तब इसकी बात सुनकर सिंगयुन उससे कहता है कि अगर ऐसा है तो अभी भी इसमें बहुत ज्यादा देर नहीं हुई है, क्योंकि अगर हम चाहें तो कुछ बग एम्परर के मदद से टियानगोंग आइलैंड से बहुत सारे बैम्बू को लेकर आ जाएंगे और फिर इस तरीके से बैम्बू एरो की सप्लाई पूरी तरह से सेफ हो जाएगी। लेकिन इसके बारे में सुनते ही सुप्रीम एम्परर उससे कहती है कि मैंने तो इसके बारे में बहुत पहले सोचा था, इसीलिए मुझे ऐसा लगता है कि यह तरीका बिल्कुल भी काम नहीं करेगा, क्योंकि बैम्बू एरो तो केवल आयरन रिच वाले सॉइल के अंदर ही ग्रो कर सकते हैं। इसीलिए वो सिंगयुन से कहती है कि इस बैम्बू को एबिसल वर्ल्ड में कैसे ट्रांसप्लांट किया जा सकता है। तब इसकी ऐसी बात सुनकर सिंगयुन सोचने लगता है कि सुप्रीम एम्परर का दिमाग भी बिल्कुल एक कीड़े के जैसा है और उसे तो इसके बारे में भी बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा। इसके बाद वो उससे कहता है कि इसके लिए मेरे पास में अपना तरीका है और इसीलिए अगर हम इसमें कामयाब हो गए तो फिर इसके बारे में आपको चिंता करने की कोई भी जरूरत नहीं होगी। लेकिन अब इसकी बात सुनकर सुप्रीम एम्परर उससे कहती है कि तुम आर्मी को इंक्रीज करने के बारे में बिल्कुल भी बात मत करना, क्योंकि अगर हमने इसे बढ़ाकर हंड्रेड मिलियन भी कर दिया तो फिर भी इसका कोई भी फायदा नहीं होगा। तभी यह सुनकर सिंगयुन भी उससे कहता है कि मुझे भी तो इसी के बारे में चिंता है, क्योंकि बग आर्मी जितनी बड़ी होती जाएगी वो इंसानों के लिए उतनी बड़ी खतरा बनेगी और आपको तो इसके बारे में अच्छे से पता है कि मैं अपने एनिमी के ग्रोथ को फंड नहीं करूंगा। जिसके बाद इसकी बात सुनकर सुप्रीम एम्परर उससे कहती है कि तुम्हारा जो प्लान है उसके बारे में मुझे बताओ, क्योंकि अगर तुम किसी भी तरह से मेरे बग आर्मी को ज्यादा ताकतवर बना देते हो तब उसके बाद तुम जो भी चाहते हो मैं वैसा जरूर करूंगी। तो अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और इस पर एक कमेंट जरूर कर देना और अगर आपने इसके पिछले एपिसोड को मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो जरूर देख लेना।